हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Redmi Note 10T के बारे में और आज हम बात करेंगे इसके हैंगिंग प्रॉब्लम के बारे में। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। ओके, सो देखिए, एक इम्पॉर्टेंट बात मैं आप लोगों को यहाँ पे बताना चाहूँगा कि जब आप लोगों ने फ़ोन को परचेस किया रहा होगा उस टाइप का कंपेयर करें और आज के डेट को कंपेयर करें तो काफ़ी आप लोग को अलग सा यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा कि पहले हमारा फ़ोन काफ़ी स्मूथ चलता था, बट अभी हमारा फ़ोन काफ़ी हैंग कर रहा है। ओके, सो देखिए हैंग क्यों करता है हमारा फ़ोन कि हमारे फ़ोन में सबसे बड़ा मेन रीज़न रहता है उसका रैम का और स्टोरेज का। ओके, जिसमें आ, अगर आप लोगों ने अपने फ़ोन में काफ़ी सारी ऐप्स को भर के रखा होगा तो जाहिर सी बात है आप लोग का फ़ोन हैंग करेगा। तो मैं क्या बोलूँगा आप लोग को, देखिए एक बार आप लोग अपने फ़ोन में ऐप्स को एनालिसिस एनालिसिस करिए और वहाँ पे देखिए जितनी आप लोग ऐप्स को यूज़ करते, मतलब आपके यूज़ की ऐप है सिर्फ उन्हीं को रखें अपने फ़ोन में, बाकी ऐप्स जिसको आप लोग यूज़ नहीं करते फ़ौरन उनको अनइंस्टॉल करिए। ओके, एंड uh, जितनी भी ऐप्स आप लोग यूज़ करेंगे अपने फ़ोन में उनको टाइम टू टाइम अपडेट करते रहिए। ओके, यहाँ पे तो Xiaomi एक ज़बरदस्त फीचर देता है सिस्टम ऐप्स अपडेटर का, हम सिस्टम के ऐप्स भी अपडेट कर सकते हैं। तो आप लोग को हमेशा अप टू डेट रखना है ऐप्स को भी और अपने फ़ोन के सॉफ्टवेयर अपडेट को भी अप टू डेट रखना है। सिस्टम अपडेट पे क्लिक करें, अबाउट फ़ोन पे क्लिक करें और आप लोग को अपने फ़ोन को अपडेट करके रखना है। ये हो गया रैम के बारे में। सेकंड हो गया अपना स्टोरेज के बारे में। स्टोरेज को आप लोग एक बार एनालिसिस करिए और देखिए जितना डाटा आप लोग यूज़ करते सिर्फ उसी को रखिए, बाकी का यूजलेस डाटा फ़ौरन डिलीट करें। जितना खाली आप लोग स्टोरेज रखेंगे उतना बेटर आप लोग को परफॉर्मेंस मिलेगा। जितनी कम ऐप्स आप लोग अपने फ़ोन में रखेंगे उतना बेटर आप लोग को परफॉर्मेंस मिलेगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी। एंड कुछ कुछ छोटी मोटी ट्रिक्स आप लोग करते रहिएगा, जैसे कि फ़ोन को क्लीन करना रहे, ये सब करते रहिएगा। ओके, सो जो मैंने आप लोग बताया उनको फॉलो करेंगे, रैम को, स्टोरेज को, डेफिनेटली आप लोगों की प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट फिक्स हो जाएगी। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.